हेलो एवरीवन, मैं Saurabh Dilliwar आप सबका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पर, जहां हम लोग भारत का इतिहास कवर कर रहे हैं, ठीक है। और भारत के इतिहास में अभी क्या पढ़े थे? आद्य ऐतिहासिक काल पढ़े थे। क्या पढ़े हैं? आद्य ऐतिहासिक काल। पिछली क्लास में हमने आद्य ऐतिहासिक काल के अंतर्गत ही सिंधु घाटी सभ्यता को समाप्त किया, ठीक है। सिंधु घाटी सभ्यता अब हमारा समाप्त हो चुका है, ठीक है। अब आद्य ऐतिहासिक काल के दूसरे हिस्से में आते हैं। दूसरा हिस्सा क्या है? वैदिक सभ्यता। दूसरा हिस्सा क्या है? वैदिक सभ्यता। वैदिक क्या है? वेद से बना है। किससे बना है? वेद शब्द से बना हुआ है। जिस काल में वेद की रचना हुई, जिस काल में वेदों की रचना हुई, उस समय मानव का जीवन कैसा था, सभ्यता कैसी थी, इसके बारे में हमको अब पढ़ाई करना है, ठीक है। वेद जो है, जो वैदिक है, जो वैदिक बोलना चाहिए, वैदिक जो है या वेद है, वो विद धातु से बना है। किससे बना है? विद धातु से बना हुआ है। जो वेद शब्द है वो विद धातु से बना है, जिसका अर्थ क्या है? जानना या फिर ज्ञान प्राप्त करना। मतलब क्या उसका? जानना या फिर ज्ञान प्राप्त करना, ठीक है। कुल चार वेद हैं, कुल चार वेद कौन कौन सा? ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद, ठीक है। और इन वेदों की रचनाएं किस कालखंड में हुई है, किस कालक्रम में हुई है, इस आधार पर वैदिक काल को, वैदिक काल को भी दो हिस्सों में बांटा गया है। वैदिक काल क्या है? जिस काल में वेदों की रचना हुई है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? वैदिक काल कहते हैं, ठीक है। फिर से रिपीट करूं मैं, जिस काल में वेदों की रचनाएं हुई हैं उसे क्या बोला गया है? वैदिक काल कहा गया है, ठीक है। और वेदों के आधार पर इस वैदिक काल को पुनः दो पार्ट में, पुनः दो पार्ट में डिवाइड किया गया है इस वैदिक काल को, ठीक है, कि पर्टिकुलर टाइम पीरियड के अंतर्गत कौन कौन से वेदों की रचना हुई है। ध्यान देना, वैदिक काल के दो हिस्से हैं। पहला कौन सा है? ऋग्वैदिक काल, और दूसरा कौन सा है? उत्तर वैदिक काल। कौन कौन से हैं? ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल। जिस कालखंड में ऋग्वेद की रचना हुई उसे हम लोग क्या बोले हैं? ऋग्वैदिक काल बोले। क्या बोले हैं? ऋग्वैदिक काल। जिस कालखंड में, जिस कालक्रम में ऋग्वेद की रचना हुई है उसे क्या बोले हैं? ऋग्वैदिक काल बोले हैं। टाइम पीरियड क्या है? 1500 ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईसा पूर्व तक का समय क्या कहला है? ऋग्वैदिक काल कहला है। क्या कहला है? ऋग्वैदिक काल, ऋग्वैदिक काल। ऋग्वेद के पश्चात जो अन्य तीन वेद कौन कौन से हैं? सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। इन तीनों की रचना कब हुई है? उत्तर वैदिक काल में हुई है। सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद की रचनाएं उत्तर वैदिक काल यानी कि 1000 ईसा पूर्व से लेकर 600 ईसा पूर्व के मध्य हुई है। और इसे क्या बोला गया है? उत्तर वैदिक काल बोला गया। क्या बोला गया है? उत्तर वैदिक काल, ठीक है। हमने कुछ दिन मतलब पिछले क्लास में पढ़ा है क्या कि सिंधु घाटी सभ्यता का पतन कैसे हुआ, ठीक है। इस पतन के बारे में अपन देखे हैं कि अलग-अलग इतिहासकारों ने अलग-अलग मत दिया है। उनमें से एक मत यह दिया गया था क्या, बाह्य आक्रमण। बाह्य आक्रमण के कारण सिंधु घाटी सभ्यता का पतन हुआ। ध्यान देना, जितने भी इतिहासकार हैं उनमें एक कॉमन राय है, उनमें एक कॉमन राय क्या कि जो वैदिक सभ्यता के निर्माता है, जो वैदिक सभ्यता के निर्माता है कौन थे? आर्य थे। कौन थे? आर्य। ये आर्य है जो, ये क्या है, वैदिक सभ्यता के निर्माता थे। और लगभग लगभग मैक्सिमम इतिहासकारों का ये मानना है क्या कि जो आर्य है कहीं बाहर से भारत में आए हैं, जो आर्य है कहीं ना कहीं बाहर से भारत में आए थे। ये मैक्सिमम इतिहासकारों का मानना है कि यहाँ के मूल निवासी नहीं थे, ये कहीं बाहर से आए थे। जो आर्य हैं कहीं बाहर से आए थे और इन्होंने वैदिक सभ्यता निर्माण किया, सिंधु घाटी सभ्यता का अंत किया। ये कुछ इतिहासकार मानते हैं, लेकिन मैक्सिमम इतिहासकार ये मानते हैं कि वैदिक सभ्यता के जो निर्माता हैं, ठीक है, मैं पतन पर नहीं जा रहा हूं, ठीक है, पतन कैसे हो वो बात बीत गई, ठीक है। जो वैदिक सभ्यता है उसके निर्माता कौन है? आर्य है, ये बात तो श्योर है, ठीक है। ये आर्यों ने ही वैदिक सभ्यता का निर्माण किया है और इन आर्यों को क्या बोला गया है? श्रेष्ठ वर्ग का, श्रेष्ठ वर्ग का, उत्तम वर्ग का बोला गया, अभिजात या फिर कुलीन बोला गया है। इन्हीं आर्यों को क्या बोला गया है? श्रेष्ठ, उत्तम, अभिजात या फिर कुलीन, ठीक है। मतलब क्या है, ये अपने आप को उच्च समझते थे, जो अपने आप को उच्च समझते थे कौन? आर्य, और इन्होंने ही वैदिक सभ्यता का निर्माण किया, ठीक है। अब कितने वेद हैं? चार वेद हैं। कौन कौन से? ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद, ठीक है। लेकिन इसको पढ़ने से पहले अपन को पढ़ना है क्या? वैदिक साहित्य के बारे में। क्या पढ़ना है? वैदिक साहित्य जानना है क्या कि श्रुति और स्मृति में डिफरेंस क्या होता है, डिफरेंस क्या है और क्यों महत्वपूर्ण है, इसे जानना। क्वेश्चन लिखिए, वैदिक साहित्य से क्या समझते हैं? वैदिक साहित्य से क्या समझते हैं? ध्यान देना, वैदिक साहित्य को दो पार्ट में बांटा गया। कौन कौन से हैं? श्रुति और स्मृति। श्रुति और स्मृति। किसी ने कुछ कथन कहा है, किसी ने कुछ कथन कहा है, उसको आप सुन रहे हैं, उसको वो क्या कहलाएगा? श्रुति कहलाएगा। कोई कथन बोल रहा है और उस कथन को सुनकर सुनकर कलेक्ट करना कहलाया है, श्रुति कहलाया है। ध्यान देना, चारों वेद जो है, चारों वेद क्या है? श्रुति के अंतर्गत आते हैं। चारों वेद क्या है? श्रुति के अंतर्गत आते हैं। ध्यान देना, ऐसा माना गया, ऐसा माना गया जो परम पिता है, परम पिता है, उनके मुंह से जो वाणी निकली है, उनके मुंह से जो वाणी निकली है उसे प्राचीन ऋषि मुनियों ने कलेक्ट किया है और चारों वेदों की रचना की है। इसी क्या कहलाई है? श्रुति कहलाया। क्या कहलाया? श्रुति। चारों वेद क्या कहलाए हैं? श्रुति कहलाए हैं। जबकि स्मृति क्या है? जो ऋषि मुनियों की स्मृति है और बुद्धि है, उसके मिलान से, उसके मिलान से जिन ग्रंथों की रचना, इसको क्या बोला गया है? स्मृति। क्या बोला गया है? स्मृति। जो उनकी मेमोरी है और उनकी बुद्धि है, उनके आपस में सामंजस्य से जिन चीजों की रचना हुई उसे क्या बोला गया है? स्मृति बोला गया है। और पुराण एवं महाकाव्य, सभी पुराण एवं महाकाव्य इस स्मृति की श्रेणी में आते हैं। सभी पुराण एवं महाकाव्य इस स्मृति की श्रेणी में आते हैं। क्लियर है? यही आपको एक्सप्लेन करना है, यही आपको एक्सप्लेन करना है। अगर पूछ रहा है वैदिक साहित्य दो मार्क्स में या फिर चार मार्क्स में। क्लियर है? ये चारों वेद क्या हैं? श्रुति के पाठ है, जबकि पुराण एवं महाकाव्य किसमें आते हैं? स्मृति के अंतर्गत आते हैं। अब प्री के दृष्टिकोण से एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, ठीक है, वेद कितने हैं? चार वेद हैं। वेदों के संकलन कर्ता कौन है? वेदों के संकलन कर्ता कौन है? ध्यान देना, नाम है उनका महर्षि कृष्ण द्वैपायन जी। नाम क्या है? महर्षि कृष्ण द्वैपायन जी, या फिर इन्हीं को बोलते हैं क्या हम? महर्षि वेद व्यास। क्या बोलते हैं? महर्षि वेद व्यास जी कहते हैं। और यही क्या है? वेदों के संकलन करता है। कौन है? महर्षि वेद व्यास जी, या फिर इन्हीं का नाम क्या है? महर्षि कृष्ण द्वैपायन जी। क्या है? महर्षि कृष्ण द्वैपायन जी, या फिर इन्हीं को बोलते हैं हम महर्षि वेदव्यास। ठीक है, मैं कुछ देर पहले बताया था और फिर से रिपीट कर रहा हूं कि मैक्सिमम इतिहासकारों का मानना है क्या कि ये जो आर्य है, ये जो आर्य है वो कहीं ना कहीं बा, बाहर से भारत में आए हैं, कहीं ना कहीं बाहर से भारत में आए हैं, उन्होंने वैदिक सभ्यता का निर्माण किया है। ठीक है, अब इस बारे में इतिहासकारों का मत देखना है कि किस इतिहास के अनुसार कि आर्य कौन कौन से देश से आए, ठीक है। अब ये भी क्लियर नहीं है कि कहां से आए थे, सबको मैक्सिमम लोगों को इतना लगता है कि कहीं बाहर से आते थे, कहीं बाहर से कहां से ये एक्चुअल डिफाइन नहीं हुआ है, उसमें भी कौन सा मत सबसे ज्यादा प्रचलित है ये भी देखेंगे अपन, ठीक है। देखते हैं सबसे पहले विद्वान मैक्स मूलर के बारे में। सबसे पहले विद्वान मैक्स मूलर के बारे में देखते हैं। इनके अनुसार, इनके अनुसार जो आर्य हैं ये मध्य एशिया के लोग थे और ये भारत में आए हैं और इन्होंने वैदिक सभ्यता का निर्माण किया है। कौन बोलते हैं ये? मैक्स मूलर कहते हैं कि जो आर्य हैं वो मध्य एशिया के लोग थे और इनका मत ही सबसे अधिक प्रचलित है। किनका? मैक्स मूलर जी का, जो कहते हैं क्या कि जो आर्य हैं ये मध्य एशिया के निवासी थे। क्लियर है? देखते हैं अगले विद्वान गंगाधर झा जी के बारे में। कौन है अगले विद्वान? गंगाधर झा जी के बारे में। इनका क्या मानना है? ब्रह्मर्षि देश के नागरिक हैं। जो आर्य हैं वो ब्रह्म ऋषि देश के नागरिक हैं। अब ये ब्रह्मर्षि देश क्या होता है? जब है ना, जो सप्त सैंधव प्रदेश है, सप्त सैंधव प्रदेश से लेकर जो गंगा यमुना दोआब है वहां तक का क्षेत्र कहलाता है ब्रह्मर्षि देश कहलाता है। ठीक है, सप्त सैंधव प्रदेश से लेकर जो गंगा यमुना दोआब है वहां तक का क्षेत्र क्या कहलाया है? ब्रह्मर्षि देश कहलाया है। और गंगाधर झा जी के अनुसार जो आर्य हैं वहीं के ही निवासी हैं। आर्य मतलब भारत के ही निवासी हैं, ऐसा कहना चाह रहे कौन? गंगाधर झा जी कहना चाह रहे क्या कि जो आर्य हैं वो भारत के ही निवासी थे। ठीक है, अगले कौन है? बाल गंगाधर तिलक जी। कौन है? बाल गंगाधर तिलक जी। इनके अनुसार, इनके अनुसार क्या है? जो आर्य है वो उत्तरी ध्रुव के निवासी हैं। कौन से निवासी हैं? उत्तरी ध्रुव के निवासी हैं। इनकी एक पुस्तक है क्या? आर्कटिक होम्स ऑफ आर्यन। क्या नाम है बुक का? Arctic homes of Aryan. इन्होंने एक बात कही है, तिलक जी ने एक बात कही क्या कि ऋग्वेद में, ऋग्वेद में छह माह दिन और छह माह रात की बात कही गई है और ऐसी कंडीशन, ऐसी कंडीशन केवल और केवल कहां है? उत्तरी ध्रुव में है। और इसी बात को आधार मानकर तिलक जी ने क्या बोला है? जो आर्य है वो कहां के निवासी हैं? उत्तरी ध्रुव के निवासी हैं, ऐसा तिलक जी ने कहा। ठीक है, देखते हैं अगले दयानंद सरस्वती जी। कौन है अगले? दयानंद सरस्वती जी। इनके अनुसार, इनके अनुसार जो आर्य है वो तिब्बत के निवासी थे। ठीक है, दयानंद सरस्वती जी के अनुसार जो आर्य है वो कहां के निवासी हैं? तिब्बत के निवासी हैं। वहीं एक और विद्वान है कौन? William Jones. कौन है? William Jones. William Jones के अनुसार जो आर्य है वो यूरोपीय नागरिक हैं, यूरोप देश से कहां आए हैं? भारत आए हैं, ऐसा विलियम जोन्स का कहना है। मैं पहले बताऊं क्या कि मैक्स मुलर का मत सबसे अधिक लोकप्रिय है, सबसे अधिक प्रसिद्ध है, क्योंकि इसका कुछ ना कुछ प्रूफ है, इसका कुछ ना कुछ प्रूफ है कि लोग कहां से आए हैं? मध्य एशिया से आए हैं। देखते हैं प्रूफ है क्या। एक अभिलेख है जिसे माना जाता है विश्व के सबसे प्राचीनतम अभिलेखों में से एक माना गया, कौन सा? बोगज कोई अभिलेख। कौन सा है? बोगज कोई अभिलेख। ये विश्व के प्राचीनतम अभिलेखों में से एक माना गया है, ध्यान देना। और इसमें वर्णन है किसका? इंद्र, वरुण और मित्र का। कहां का? इंद्र, वरुण और मित्र का। ध्यान देना, ये कौन है? ये ऋग्वेद के भी देवता हैं, ये ऋग्वेद के भी देवता हैं। और ऐसा माना गया क्या, ये बोगज को अभिलेख कहां मिला है? मध्य एशिया मिला है। कहां मिला है? मध्य एशिया मिला है। और ऐसा माना गया, ठीक है, ऋग्वेद भी देवता है और मध्य एशिया के बोगज के अभिलेख में भी इन्हीं देवताओं का वर्णन है। तो ऐसा माना गया तो जो आर्य हैं वो इसी मध्य एशिया वाले एरिया से ही कहां है? भारत आए हैं। इन देवताओं के आधार पर ही मैक्स मुलर ने मध्य क्या कि ये लोग मध्य एशिया से आए थे। ठीक है, अब ईरान का एक ग्रंथ है, ईरान का एक ग्रंथ है कौन सा? अवेस्ता। ग्रंथ का नाम क्या है? अवेस्ता ग्रंथ है। इस अवेस्ता ग्रंथ में भी इन देवताओं का वर्णन किया गया है। ठीक है, बहुत सारी बातें ऋग्वेद और इस अवेस्ता ग्रंथ में मिलती है। तो ऐसा माना गया कि मध्य एशिया से ईरान के रास्ते से होते हुए, ईरान के रास्ते से होते हुए जो आर्य कहाँ है? भारत आए हैं, ऐसा मत दे रहे हैं। कोई विद्वान अपना मत दे रहे हैं, ठीक है, ये बात एकदम प्रूफ नहीं बोल सकते कि यहीं से हुआ है, लेकिन ऐसा मत दिया गया है कि ईरान के रास्ते से आर्य कहाँ है? भारत आए हैं, क्योंकि अवेस्ता ग्रंथ जो है, जो ईरान का ग्रंथ है, उसकी और ऋग्वेद की बहुत सारी बातें मिलती है, बहुत सारी बातें मिलती हैं। ठीक है, अब देखते हैं वैदिक सभ्यता के विस्तार के बारे में, कहां कहां तक ये इनके समय का समाज जो क्षेत्र है कहां कहां तक फैला हुआ है। देखते हैं इसके भौगोलिक विस्तार के बारे में। क्लियर है?
ठीक है, देखते हैं वैदिक सभ्यता के भौगोलिक विस्तार के बारे में, कहां से कहां तक आर्यों का क्षेत्र फैला हुआ था, वैदिक सभ्यता का विस्तार कहां तक था, इसी चैप्टर, इसी टॉपिक को अपन को डिस्कस करना है। ठीक है, आरंभ में ऋग्वेद में क्या लिखा गया है कि जो आर्य हैं, ऋग्वेद में लिखा गया है कि जो आर्य हैं वो सप्त सैंधव प्रदेश में निवास करते थे। लिखा गया क्या, जो आर्य हैं वो सप्त सैंधव प्रदेश में निवास करते थे। सप्त सैंधव मतलब क्या है, यहाँ पर सात नदियां हैं, सात नदियां हैं। कौन कौन सी है? सिंधु, पहली कौन सी है? सिंधु, सतलज, सरस्वती, व्यास, रावी, चिनाब और झेलम। ये सात नदियों वाला क्षेत्र कहलाया है, सप्त सैंधव प्रदेश कहलाया है। और माना गया है क्या कि ऋग्वेद में यही, यही क्षेत्र पर क्या है, आर्य बसे हुए थे। आरंभ में इसी सप्त सैंधव प्रदेश में आर्यों का आगमन हुआ था, वहीं पर वो बसे हुए थे, ऐसा ऋग्वेद में कहा गया है। कौन कौन सी नदियां हैं? सिंधु, सतलज, सरस्वती, व्यास, रावी, चिनाब और झेलम। इन सबको क्या बोला गया है? सप्त सैंधव बोला गया। बोला गया है सप्त सैंधव। और ऐसा भूभाग जो इन सात नदियों के अंतर्गत आता है उसे क्या बोला गया है? सप्त सैंधव प्रदेश बोला गया। क्या बोला गया है? सप्त सैंधव प्रदेश बोला गया है। और ऋग्वेद में यही क्या बताया गया है? आर्यों का मूल क्षेत्र बताया गया है। यही सप्त सैंधव प्रदेश ऋग्वेद में आर्यों का मूल क्षेत्र बताया गया था। ठीक है, लेकिन धीरे धीरे क्या कर रहे हैं हम, आर्य जो है उत्तर भारत की ओर अग्रसर है, उत्तर भारत की ओर अग्रसर हो रहा है, बढ़ रहे हैं। ठीक है, धीरे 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 वो सतलज से लेकर कहां तक पहुंच गया है? यमुना नदी तक पहुंच गया। सतलज से लेकर कहां तक पहुंच गए हैं? यमुना नदी तक पहुंच गए हैं। तब उनका क्षेत्र क्या कहलाया है? ब्रह्मावर्त कहलाया है। सतलज से लेकर यमुना तक कैसे कहलाया है? ब्रह्मावर्त कहलाया है। सतलज से लेकर यमुना तक कैसे कहलाया है? ब्रह्मावर्त कहलाया है। ठीक है, लेकिन अब रुके नहीं, अब भी रुके नहीं है, वो फिर से उत्तर भारत के मैदानी इलाकों की ओर बढ़ रहे हैं। कौन? आर्य। ठीक है, अब कहां तक पहुंच गए हैं उन्होंने? वो गंगा यमुना के दोआब और उसके सीमावर्ती इलाकों पर भी अब आर्यों ने कब्जा कर लिया है। पहले कहां पर थे? सप्त सिंधु प्रदेश में थे। अब कहां पर आ गए हैं? यमुना तक आ गए। यमुना तक आ गया मतलब क्या बन गया है? ब्रह्मावर्त बन गया है। लेकिन इसके बाद भी उन्होंने कब्जा करना जारी रखा है, उत्तर भारत के मैदानों की ओर बढ़ना जारी रखा है। तब कहां तक पहुंच गया है? गंगा यमुना के दोआब पर पहुंच गए हैं और साथ ही साथ उनके सीमावर्ती क्षेत्रों पर उन्होंने अधिकार कर लिया है, कब्जा कर लिया है। तब इनका क्षेत्र कहलाया है ब्रह्मर्षि देश कहलाया है। कहलाया क्या? ब्रह्मर्षि देश। कुछ देर पहले पढ़े हैं क्या कि गंगाधर झा जी के अनुसार जो आर्यों का मूल क्षेत्र क्या था? ये ब्रह्मर्षि देश था। ये कहते हैं कौन? गंगाधर झा जी कहते हैं। कुछ देर पहले हमने पढ़ा है। ठीक है, जब संपूर्ण उत्तर भारत, जब संपूर्ण उत्तर भारत पर आर्यों ने कब्जा कर लिया, तब यह कहलाया वो आर्यवर्त कहलाया। क्या कहलाया है? आर्यवर्त कहलाया है। ठीक है, जब उन्होंने संपूर्ण उत्तर भारत पर कब्जा कर, कर लिया है, तब उनका क्षेत्र क्या कहलाया है? आर्यवर्त कहलाया। क्या कहलाया है? आर्यवर्त। क्लियर है? अब ये जो भी टर्मिनोलॉजी आएगी, ब्रह्मवर्त क्या है, ब्रह्मर्षि देश क्या है, या आर्यवर्त क्या है, सप्त सिंधु प्रदेश क्या है, इनमें अब आपको डाउट नहीं होना चाहिए। ठीक है, इन सब में आपको डाउट नहीं होना चाहिए। दो मार्क्स में यहां से भी क्वेश्चन पूछ सकता है अगर चीजों को कॉम्प्लेक्स करना चाहे तो। ठीक है, अब आते हैं अपन वैदिक काल के पहले पड़ाव में, जहां पर आया क्या हम ऋग्वैदिक काल। डालिए हेडिंग ऋग्वैदिक काल, डालिए हेडिंग ऋग्वैदिक काल। ऋग्वैदिक काल में क्या हुआ है? ऋग्वेद की रचना हुई है। ऋग्वैदिक काल में ऋग्वेद की रचना हुई है। कालक्रम क्या है? 1500 ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईसा पूर्व तक का समय ऋग्वैदिक काल कहलाया है। ठीक है, पढ़ते हैं इसके बारे में, ऋग्वेद के बारे में। ठीक है, ऋग्वैदिक काल में पहला टॉपिक डालिए ऋग्वेद। सब हेडिंग क्या है आपका? ऋग्वेद। डालिए हेडिंग ऋग्वेद। ध्यान देना, सबसे प्राचीनतम वेद कौन सा है? ये ऋग्वेद। सबसे प्राचीनतम वेद कौन सा है? ये ऋग्वेद ही क्या है? सबसे प्राचीनतम वेद है। इसकी मूल भाषा क्या है? संस्कृत भाषा में। कौन सी भाषा में लिखा गया है? संस्कृत भाषा में लिखा गया है। लिपि कौन सी है? ब्राह्मी लिपि। यही क्वेश्चन पूछता है, कहीं भाषा नहीं पूछता है। पूछता है क्या कि ऋग्वेद की मूल लिपि क्या है? ब्राह्मी लिपि। ध्यान देना, ऋग्वेद क्या है? ब्राह्मी लिपि में लिखा गया है। ऋग्वेद कौन सी लिपि में लिखा गया है? ब्राह्मी लिपि में लिखा गया है। और इसमें कुल 10,580 मंत्र हैं। कितने मंत्र हैं? 10,580 मंत्र हैं ऋग्वेद में। किसमें है? ऋग्वेद में है। सबसे प्राचीनतम वेद कौन सा है? ये ऋग्वेद ही है। सबसे प्राचीनतम वेद कौन सा है? ये ऋग्वेद ही है। ऋग्वेद पढ़ने वाले को, ठीक है, ऋग्वेद पढ़ने वाले को हम लोग क्या बोलते हैं? होत्री या फिर होता कहते हैं। जो व्यक्ति ऋग्वेद पढ़ता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? होत्री या फिर होता। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है प्री के दृष्टिकोण से, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कई बार। ऋग्वेद पढ़ने वालों को हम लोग क्या बोलते हैं? होत्री या होतल, होत्री या होता। अब देखते हैं ऋग्वेद के अंतर्गत ऋग्वेद में है क्या, ऋग्वेद में है क्या चीज। इसके अंतर्गत क्या है? दस मंडल है। ऋग्वेद के अंतर्गत क्या है? दस मंडल है, जिसमें कितने सूक्त हैं? एक हजार अट्ठाईस सूक्त है। ऋग्वेद में कितने मंडल हैं? कुल दस मंडल हैं और उसमें टोटल एक हजार अट्ठाईस सूक्त हैं। कितने सूक्त हैं? एक हजार अट्ठाईस सूक्त हैं। ये चीजें आपको याद करनी है, क्वेश्चन आ चुका है, इस कारण मैं यहां पर लिखा हूं, ठीक है। कुल कितने मंडल हैं? दस मंडल हैं और एक हजार अट्ठाईस सूक्त हैं, ठीक है। अब इन दस मंडल में, इन दस मंडलों में प्रथम एवं दसवां, ठीक है, फर्स्ट एंड टेंथ मंडल जो है वो सबसे नवीन है, सबसे नया है। फर्स्ट एंड टेंथ, केवल दो, दो है ना, फ़र्स्ट वाला और टेंथ वाला, ये मंडल क्या है? सबसे नवीन है। ये क्या है? सबसे नवीन है। जबकि द्वितीय से लेकर सप्तम तक, द्वितीय से लेकर सप्तम तक मतलब second, third, fourth, fifth, six और सेवन, द्वितीय से लेकर सप्तम मंडल क्या है? सबसे प्राचीन है। ठीक है, द्वितीय से लेकर सेवंथ मंडल क्या है? सबसे प्राचीन है, जबकि केवल फ़र्स्ट और टेंथ क्या है? सबसे नवीन है। ठीक है, ये आपको याद करना है, ये भी क्वेश्चन पूछ चुका है। फ़र्स्ट एंड टेंथ मंडल क्या सबसे नवीन है और सेकंड से लेकर सेवंथ तक का मंडल क्या है? सबसे प्राचीन है। ठीक है, अब कई बार क्वेश्चन पूछता है कि ऋग्वेद के, ऋग्वेद के पहले मंडल में या थर्ड मंडल में, सेवंथ मंडल में या नाइन्थ मंडल में किसके बारे में कहा गया है, ये क्वेश्चन पूछा चुका है और इसी कारण मैं यहाँ पर नोट कर जाऊँ। ये भी चीजें आपको याद करनी है, प्री में भी आता है और अगर मेंस से भी आ गया ऋग्वेद के बारे में इतना फैक्ट अगर आप लिखते हो तो आपका एक भी मार्क्स, आधा मार्क्स भी नहीं करना चाहिए अगर आप अपने शब्दों को, इन जो जो फैक्ट लिखा हूं उसको अपने शब्दों में अच्छे तरीके से ढाल ले तो आपका यहां पर आधा मार्क्स भी नहीं कटना चाहिए। ठीक है, देखते हैं ऋग्वेद के बारे में, उसके मंडलों के बारे में कि कौन कौन से मंडल में किन किन चीजों का वर्णन किया गया। ध्यान देना, ऋग्वेद के पहले मंडल में, ऋग्वेद के पहले मंडल में अग्निदेव का वर्णन है। ठीक है, कई बार पूछ चुका है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। ऋग्वेद के पहले मंडल में अग्निदेव का वर्णन है। किसका वर्णन है? अग्निदेव का। जबकि ऋग्वेद के तीसरे मंडल में, ऋग्वेद के तीसरे मंडल में विश्वामित्र जी के गायत्री मंत्र का उल्लेख है। यह भी बहुत महत्वपूर्ण है, यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, इंपॉर्टेंट है कि विश्वामित्र जी के गायत्री मंत्र का उल्लेख कौन है, कहां है? ऋग्वेद के तीसरे मंडल में विश्वामित्र जी के गायत्री मंत्र का उल्लेख है। ठीक है, जबकि ऋग्वेद के सातवें मंडल में, ऋग्वेद के सातवें मंडल में वरुण देव का उल्लेख है। ऋग्वेद के सातवें मंडल में वरुण देव का उल्लेख है। क्लियर है? देखते हैं आगे, ऋग्वेद के आठवें मंडल में, ऋग्वेद के आठवें मंडल में दो ऋषियों का उल्लेख किया गया। कौन कौन से ऋषि हैं वो? कण्व ऋषि एवं आंगिरस ऋषि। कौन है? कण्व ऋषि एवं आंगिरस ऋषि का उल्लेख कौन से मंडल में किया गया है? ऋग्वेद के आठवें मंडल में किया गया है कण्व ऋषि एवं आंगिरस ऋषि जी का उल्लेख। ठीक है, जबकि ऋग्वेद के नौवें मंडल में, ऋग्वेद के नौवें मंडल में सोमदेव जी का उल्लेख किया गया, सोमदेव जी का उल्लेख किया गया है। अब सबसे महत्वपूर्ण चीज जो कम से कम पांच से छह बार पूछ चुका है आपके पी में कि वर्ण व्यवस्था के बारे में, वर्ण व्यवस्था के बारे में ऋग्वेद के कौन से मंडल में कहा गया है, लिखा गया है। ध्यान देना, ऋग्वेद के दसवें मंडल में, ऋग्वेद के दसवें मंडल में क्या है? पुरुष सूक्त है। दसवें मंडल में क्या है? पुरुष सूक्त है और उस पुरुष सूक्त में वर्ण व्यवस्था का उल्लेख किया गया है। ये पूरा लाइन आपको याद करना है। ऋग्वेद के दसवें मंडल में, दसवें मंडल में क्या है? पुरुष सूक्त है और इस पुरुष सूक्त में वर्ण व्यवस्था का उल्लेख किया गया है। कहते हैं क्या कि एक विशाल पुरुष के भुजाओं से, मतलब विशाल पुरुष के जो शरीर है उनके अंगों से चार चीजों को, चार वर्णों का जन्म हुआ है। एक विशाल पुरुष कहते हैं क्या? ब्रह्मा जी। स्वयं ब्रह्मा जी के अनेक अंगों से क्या हुआ है? चार वर्णों का जन्म हुआ है। उसके अनुसार, इस व्यवस्था के अनुसार बोल रहे हैं क्या कि जो ब्राह्मण है, ब्राह्मण है उनका जन्म कैसे हुआ है? ब्रह्मा जी के मुख से हुआ है। क्या विशाल पुरुष के मुख से हुआ है। क्या कहलाए वो? ब्राह्मण कहलाए हैं। ब्रह्मा जी के मुख से जन्म हुआ किनका? ब्राह्मणों का जन्म हुआ है। जबकि क्षत्रिय किससे बने हैं? ब्रह्मा जी की भुजाओं से। ब्रह्मा जी की भुजाओं से किनका जन्म हुआ है? क्षत्रियों का जन्म हुआ है। वैश्य किससे बने हैं? विशाल पुरुष की जांघों से क्या बने हैं? वैश्य बने हैं। जबकि पैर से क्या बने? शूद्र बने। पैर से क्या बने हैं? शूद्र। इस तरीके से चार वर्णों का जन्म हुआ है, ऐसा लिखा गया किसमें? ऋग्वेद के दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में। ध्यान देना, यहां पर अभी जो वर्ण व्यवस्था है वो जाति पर या फिर जन्म के आधार पर डिफाइन नहीं की गई है। अभी तक ऋग्वेद में जो वर्ण व्यवस्था है वह जन्म के आधार पर डिफाइन नहीं है, केवल और केवल कर्म के आधार पर यहां पर वर्ण व्यवस्था को डिफाइन किया गया है। अभी तक जन्म आधारित नहीं है वर्ण व्यवस्था, बाद में सामाजिक बुराई बाद में ऐड होगी, कब होगी ये देखेंगे, ये एक देखेंगे। लेकिन अभी ऋग्वेद में, ठीक है, चार वर्णों का उल्लेख किया गया है, वो आज जो वर्ण व्यवस्था है वो कर्म के आधार पर डिफाइन की गई थी। क्लियर है ये? खत्म होता है क्या आपका? सॉरी खत्म नहीं हुआ है, देखते हैं आगे ऋग्वेद के बारे में और, ठीक है। देखते हैं अब ऋग्वेद में वर्णित प्रमुख नदियों के बारे में, ठीक है। कितनी, कुल कितनी नदियों का वर्णन ऋग्वेद में किया गया है और कौन-कौन सी नदियां प्रमुख है, इसके बारे में अपन डील करने वाले हैं, ठीक है। ध्यान देना, ऋग्वेद में कुल 25 नदियों का वर्णन किया गया है। ऋग्वेद में कुल 25 नदियों का वर्णन किया गया है, जिसमें से सबसे प्रमुख नदी कौन सी है? सिंधु नदी। सबसे सबसे प्रमुख कौन सी है? सिंधु नदी। क्वेश्चन पूछा गया है ऋग्वेद में वर्णित सबसे प्रमुख नदी कौन सी है? सिंधु। कौन सी है? सिंधु। लेकिन एक बार क्वेश्चन पूछा गया है कि ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी कौन सी नदी को कहा गया है? ठीक है, क्वेश्चन क्या है? सबसे पवित्र नदी। ध्यान देना, दोनों में डिफरेंस है, दोनों में डिफरेंस है। सबसे प्रमुख नदी क्या है? सिंधु नदी। जबकि सरस्वती नदी को क्या माना गया है? सबसे पवित्र माना गया है। सरस्वती नदी को सबसे प्रमुख माना गया है और बोला गया है क्या इसे? नदी तीमा। क्या बोला गया है? नदी तीमा। ये दोनों डिफरेंस आपको याद रखना है, ठीक है। सबसे प्रमुख नदी को क्या है? सिंधु है। जबकि सबसे पवित्र नदी बोला है इसको सरस्वती नदी को बोला गया है। साथ ही में उसे बोला गया क्या? नदी तीमा। क्या बोला गया है? नदी तीमा, ठीक है। अब एक लिस्ट है जिसमें कुछ प्राचीन नदियों के नाम, कुछ नदियों के नाम है और उनका प्राचीन नाम भी वर्णित है, आपको यह भी याद रखना है, ठीक है। इन नदियों के नाम और इनके प्राचीन नाम, वर्तमान नाम और प्राचीन नाम दोनों आपको याद रखना है, ठीक है। कौन कौन सा? पहला सिंधु नदी, क्या नाम है? सिंधु नदी। ऋग्वेद काल में प्राचीन नाम भी इसका क्या है? सिंधु ही है, उसमें भी सिंधु है, अभी भी इसका नाम क्या है? सिंधु ही है। दूसरा क्या है? सरस्वती नदी। दूसरी नदी का नाम क्या है? सरस्वती नदी। इसका नाम भी क्या है? सरस्वती ही है। इसका नाम भी क्या है? सरस्वती ही है। ठीक है, थर्ड नंबर की नदी कौन सी है? गोमती नदी। ठीक है, वर्तमान नाम क्या है? गोमती। प्राचीन नाम क्या है इसका? गोमल। प्राचीन नाम क्या है? गोमल। ध्यान देना, ऋग्वेद में वर्णित सबसे अंतिम नदी कौन सी है? ये गोमल ही है। ठीक है, ऋग्वेद में वर्णित सबसे अंतिम नदी कौन सी है? ये गोमती नदी, या फिर उसी का प्राचीन नाम क्या है? गोमल है। ठीक है, अगली नदी जिसका वर्णन ऋग्वेद में कौन है? झेलम नदी। कौन सी है? झेलम नदी। इसका प्राचीन नाम क्या है? वितास्ता। झेलम का नाम क्या है? वितास्ता। आपको याद रखना है, झेलम का प्राचीन नाम क्या है? वितास्ता। अगली नदी कौन सी है? रावी। नदी का नाम क्या है? वर्तमान नाम क्या है? रावी। प्राचीन समय में इसका नाम क्या था? परुष्णी। नाम क्या है? परुष्णी। ये रावी नदी का प्राचीन नाम है। क्या है? परुष्णी। ठीक है, अगली नदी का नाम क्या है? व्यास। व्यास का प्राचीन नाम क्या है? विपाशा। ठीक है, विपाशा, विपाशा। ठीक है, ये तो याद रहेगा बिल्कुल ही। ठीक है, व्यास का प्राचीन नाम क्या है? विपाशा। अगली नदी का कौन सी है? सतलज। नदी का नाम क्या है? सतलज। ये वर्तमान नाम है। प्राचीन नाम क्या है उसका? सतुद्री। प्राचीन नाम क्या है? सतुद्री, <clears throat> जो कि सतलज का प्राचीन नाम है। ठीक है, अगला नदी कौन सा है? चिनाब है। चिनाब का प्राचीन नाम क्या है? अस्किनी। नाम क्या है? अस्किनी। अस्किनी क्या है? चिनाब का प्राचीन नाम है। आपको दोनों तरीकों से याद करना है, ठीक है। अगर वर्तमान नाम दे दिया तो इसका प्राचीन नाम याद रहना चाहिए, अगर प्राचीन नाम दिया हुआ है तो इसका वर्तमान नाम भी आपको याद होना चाहिए। ठीक है, ये पूरा टेबल ही महत्वपूर्ण है, ये पूरा टेबल क्या है आपको याद करना है। ठीक है, देखते हैं अब ऋग्वेद में और किन किन चीजों का वर्णन किया गया है। ऋग्वेद में और किन चीजों का वर्णन किया गया है, कौन कौन से शब्द का प्रयोग सबसे अधिक बार हुआ है, ये हम देखने वाले हैं। ठीक है, ध्यान देना, ऋग्वेद में, ऋग्वेद में जन जो शब्द है, जन शब्द कितने बार आया है? 275, 275 बार जन शब्द आया है। जो जन शब्द है वो 275 बार आया। अब जन क्या है इसके बारे में पढ़ेंगे अपन। ठीक है, इंद्र क्या है? देवता का नाम है। इंद्र क्या है? इस समय के सर्वप्रमुख देवता है। इंद्र जो है इस समय के सर्वप्रमुख देवता है, जिनका उल्लेख 250 बार हुआ है। कितने बार हुआ है? 250 बार इंद्र का वर्णन हुआ है। ठीक है, इन्हें क्या बोला गया है? पुरंदर बोला है। क्या बोला गया? पुरंदर, यानी कि क्या? दुर्गों को, दुर्गों को नष्ट करने वाले इनको बोला गया है, इंद्र को ही बोला गया है। और यही क्या है? ऋग्वैदिक काल के सर्वप्रमुख देवता कौन है? इंद्र ही है। कौन है? इंद्र। इनके बाद इनका वर्णन है अग्निदेव का। इनके बाद कौन आते हैं? अग्निदेव आते हैं। ठीक है, क्वेश्चन पूछेगा कि इंद्र के पश्चात, इंद्रदेव के पश्चात ऋग्वेद काल में किस देवता को सबसे अधिक मान्यता थी? ध्यान देना, सबसे पहले क्या है? इंद्र। इंद्र के बाद क्या है? अग्निदेव। और अग्निदेव के बाद कौन है? वरुण देव। कौन है? अग्निदेव के बाद कौन है? वरुण देव। इंद्र, अग्निदेव, फिर वरुण देव, ठीक है। ये क्या है? तीन प्रमुख देवता है इस ऋग्वेद काल में, ठीक है। इंद्र शब्द का उल्लेख कितने बार हुआ है? ढाई सौ बार हुआ है। फिर क्या है? गाय। गाय का उल्लेख कितने बार हुआ है? वन सेवेंटी सिक्स, एक सौ छिहत्तर बार गाय का उल्लेख हुआ है। वैसे ही विष शब्द का प्रयोग, विष शब्द का प्रयोग 170 बार हुआ है। अब विष क्या अपन पढ़ेंगे, ठीक है, विष के बारे में अपन पढ़ेंगे। इस शब्द का उल्लेख कितना बार हुआ है? 170 बार हुआ है। अगला कौन सा है? विदथ। विदथ शब्द का प्रयोग भी 122 बार हुआ है। इस विदथ शब्द का प्रयोग कितने बार हुआ है? 122 बार हुआ है, ठीक है। विदथ भी अपन पढ़ेंगे, विदथ भी मैं पढ़ाऊंगा, सभा समिति विदथ तीनों पढ़ाऊंगा मैं, ठीक है। इस शब्द का प्रयोग कितने बार हुआ है? 122 बार। समिति का उल्लेख कितने बार हुआ है? 9 बार हुआ है। जबकि सभा का प्रयोग कितने बार हुआ है? 8 बार हुआ है, ठीक है। सभा का प्रयोग कितने बार हुआ है? 8 बार। यमुना नदी का उल्लेख 3 बार हुआ है और गंगा का उल्लेख केवल 1 बार हुआ है। यमुना का उल्लेख 3 बार, जबकि गंगा नदी का उल्लेख केवल 1 बार हुआ है, ठीक है। ये सब क्वेश्चन प्री में पूछ चुका है, ये सब जो क्वेश्चन है प्री में पूछ चुका है, यहीं पर सबको अरेंज कर दिया हूं मैं, ठीक है। सर्वप्रमुख देवता कौन से हैं? इंद्रदेव। इनके बाद कौन है? अग्निदेव। अग्निदेव के बाद कौन है? वरुण देव। ये क्या है? इस काल के तीन प्रमुख देवता हैं, ठीक है। जन, विदथ, सभा, समिति, विष, इसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। अब देखते हैं ऋग्वैदिक काल में। ऋग्वैदिक काल में राजनीतिक व्यवस्था, जैसे जैसे आगे पढ़ेंगे ना, ये शब्द आपको समझ नहीं आ रहा है। जन क्या है, विष क्या है, विदथ क्या है, समिति क्या है, सभा क्या है, ये सब आपको क्लियर हो जाएगा जैसे जैसे अपन आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो पैनिक नहीं होना है, सुनते रहिए बस, ठीक है। डालिए हेडिंग ऋग्वैदिक कालीन राजनीतिक जीवन। डालिए हेडिंग ऋग्वैदिक कालीन राजनीतिक जीवन, ध्यान देना। तो अभी ऋग्वेद चल रहा है, ऋग्वैदिक काल चल रहा है, इस समय जीवन कैसा है? कबीला। जो लोग हैं इस समय कबीलाई जीवन व्यतीत करते हैं, मतलब लोग किसमें रहते हैं? कबीलों में रहते हैं। लोग कबीलाई जीवन व्यतीत कर रहे हैं, लोग कबीले में निवास करते हैं, ठीक है। जहां पर, जहां पर सबसे छोटी इकाई क्या है? कुल या फिर परिवार। जहां पर सबसे छोटी इकाई क्या है? कुल या फिर परिवार। और इस परिवार या फिर कुल के प्रमुख को बोला गया है क्या? कुलप या कुलपति। क्या बोला गया है? कुलप या कुलपति। ध्यान देना, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, ठीक है। तो ऋग्वैदिक कालीन क्या है? राजनीतिक व्यवस्था पढ़ रहे हैं, जहां पर जीवन कैसा है, लोग कैसे हैं? कबीलाई जीवन। लोग क्या है? कबीलाई जीवन व्यतीत करते हैं। और उस कबीलाई जीवन में राजनीतिक व्यवस्था की सबसे छोटी इकाई क्या है? कुल है या फिर परिवार है। जहां पर कुल या फिर कुल, कुल के या फिर परिवार के प्रमुख हम लोग क्या बोलते हैं? कुलप या कुलपति कहते हैं। परिवार के मुखिया क्या बोलते हैं? कुलप या फिर कुलपति। जब कई कुलप फिर क्या बना चाहिए, कई परिवार मिल गए आपस में, तो क्या बना? ग्राम बना। क्या बना है? ग्राम बन गया। जब कई परिवार या फिर कुल आपस में मिले तब क्या बना? ग्राम बना। और उस ग्राम के प्रमुख को बोला गया क्या? ग्रामणी। क्या बोला गया है? ग्रामिणी बोला गया है। ग्राम के प्रमुख क्या बोला गया है? ग्रामिणी कहा गया है। जब कई ग्राम आपस में मिले, जब कई ग्राम आपस में मिले तब क्या बना? विश्व बना है। क्या बना है? विश्व, ठीक है। कुछ देर पहले बोला हूं ना मैं कि ये जो शब्द है ये धीरे धीरे क्लियर होते जाएंगे, ठीक है। मतलब जो हम लोग पढ़े हैं क्या ऋग्वेद में, विष शब्द का प्रयोग कितने बार हुआ है? 170 बार हुआ है। अब समझ में आ चुका है कि विष क्या है। हाँ, क्या है विष? कई ग्रामों से मिलकर क्या बना है? विष बना है। जहां पर विष के प्रमुख को बोला है क्या? विषपति। क्या बोला गया है? विषपति। अब जो कबीला है, मतलब कई विष मिलकर क्या बनेंगे? जन बनेंगे। कई विष मिलकर क्या बनेंगे? जन बनेंगे। जो क्या है? कबीले का प्रमुख। क्या कहलाएगा? कबीले का प्रमुख कहलाएगा। उसी को हम लोग क्या बोले हैं? जन बोले हैं। ये क्या है? ऐसा गांव है ना, कई विष मिलकर क्या बने हैं? जन बने। कई विष मिलकर क्या बने हैं? जन। जहां पर जन के प्रमुख को बोला है क्या? राजन, गोप या गोपति। क्या बोला गया है? राजन, गोप या फिर गोपति कहा गया है। ठीक है, जन के प्रमुख को राजन, गोप या गोपति बोला गया है, जो कि क्या कहलाएगा? कबीले का प्रमुख कहलाएगा। जो कि कबीले का प्रमुख कहलाएगा, उसको बोला गया है राजन, गोप या फिर गोपति। ठीक है, अब यहां पर आपका जन भी, जन भी आपका क्लियर हो गया कि जन शब्द आएगा था। ठीक है, तो जन शब्द का उपयोग हुआ कितने बार? 275 टाइम्स। ये शब्द भी आपका क्लियर हो गया। ठीक है, कुछ परिवार थे, कुल थे, उनके, उनको प्रमुख को क्या बोले हैं? कुलप या फिर कुलपति बोले हैं। जब कई परिवार आपस में मिले तब क्या बना? ग्राम बना। और ग्राम के प्रमुख को बोला गया ग्रामणी। जब कई ग्राम आपस में मिले तब क्या बना? विष बना, जिसके प्रमुख हम लोग क्या बोले क्या? विषपति। जब कई विष आपस में मिले तब क्या बना है? जन बना है, जिसके प्रमुख को बोला गया है क्या? राजन, गोपिया, गोपति। और यही क्या है? कबीले का प्रमुख है। यही क्या है? कबीले का प्रमुख है। अब ध्यान देना, आर्यों को, आर्यों को क्या बोला गया है? पंचजन भी कहा गया है। क्या बोला गया है? पंचजन भी कहा गया है। आर्यों को पंचजन भी कहा गया, क्योंकि इस समय कुल कितने कबीले हैं? पांच कबीले हैं। क्योंकि इस समय कितने कबीले हैं? पांच कबीले हैं। जन का मतलब ही क्या है? कबीला। ठीक है, बार बार बोल रहा हूं क्या, तो राजन है वो क्या है? कबीले का प्रमुख है। मतलब बोल सकते हैं अपन जन क्या है? एक कबीला है। जन क्या है? एक कबीला है, और उसके प्रमुख क्या बोलते हैं? राजन, गोपिया, गोपति। अब बोल रहे हैं क्या, आर्य को बोला गया क्या? पंचजन, क्योंकि इस समय कुल पांच कबीले थे। इन पांच कबीलों के नाम एक बार यूपीएससी पूछा है। ठीक है, इसका यहां पर लिख दिया मैं कौन कौन से कबीले हैं? अनु, द्रुहु, पुरु, तुर्वस और यदु। कौन कौन से हैं? अनु, द्रुहु, पुरु, तुर्वस और यदु। फिर से बोलिए, तीन से चार बार बोलिए, आपको याद हो जाएगा। ठीक है, कौन कौन से हैं? अनु, द्रुहु, पुरु, तुर्वस और यदु। ये क्या है? ऋग्वैदिक काल में पांच जन है। क्या है? पांच जन है, पांच कबीले हैं। क्लियर है? देखते हैं कुछ आगे और फैक्ट इसके बारे में। ठीक है, हमने देखा क्या, जन के प्रमुख को क्या बोला गया है? राजन कहा गया है। जन के प्रमुख क्या बोला गया है? राजन, गोप या फिर गोपति।
अब राजन का मतलब ये नहीं कि वो राजा है, ठीक है, उसको कोई ना कोई बॉडी कंट्रोल करे। यहाँ पर राजा निरंकुश नहीं है, यहाँ पर राजा निरंकुश नहीं है, उसके अकेले की नहीं चलती है, बल्कि कुछ शाखाएँ हैं, कुछ बॉडी है जो उसको कंट्रोल करती है। तो फिर राजन का काम क्या है देखते हैं, उनका काम क्या है। राजन का काम क्या है? युद्ध का नेतृत्व करना। अगर दो कबीलों के मध्य युद्ध हो रहा है तब युद्ध का नेतृत्व करना किसका काम है? इस राजन का काम है। पहला काम क्या है? युद्ध का नेतृत्व करना, और दूसरा क्या है? कबीले की रक्षा करना। यही इसमें राजन का काम है। ध्यान देना, यह इस समय निरंकुश नहीं है, राजा का पद है वह निरंकुश नहीं है ऋग्वैदिक काल में, ठीक है। अब इस राजन के, इस राजन के कार्य पर कंट्रोल करने के लिए कुछ जनतांत्रिक संस्थाएँ हैं ऋग्वैदिक काल में इस राजन के कार्य को कंट्रोल करने के लिए, ताकि वह अलोकतांत्रिक तरीके से कोई भी कार्य ना करे, इसलिए उस पर कंट्रोल रखने के लिए कुछ जनतांत्रिक क्या है, संस्थाएँ हैं, और ये संस्थाएँ बहुत ही महत्वपूर्ण है मेंस के दृष्टिकोण से, ठीक है। प्री में पूछता है लेकिन मेंस के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्या क्या है संस्था का नाम क्या है? पहली संस्था का नाम क्या है? सभा, ठीक है। हम जब पढ़े हैं ऋग्वेद में किन शब्दों का उल्लेख हुआ वहां पर सभा ही पढ़े हैं, समिति पढ़े हैं और विदत भी पढ़े हैं, ठीक है। नौ बार, आठ बार और बाईस बार इन सब का उल्लेख हुआ है, ठीक है। आठ, नौ और बाईस बार इन सब का उल्लेख हुआ है, एक सौ बाईस बार सॉरी, ठीक है, इन सब का उल्लेख हुआ है, ये अपन पढ़ चुके हैं। देखते हैं पहली संस्था सभा के बारे में, देखते हैं पहली संस्था सभा के बारे में। ध्यान देना, ये क्या है? वरिष्ठ जनों की या श्रेष्ठ जनों की संस्था है जो राजा को सलाह देने का कार्य करती है। ये क्या है? वरिष्ठ या फिर श्रेष्ठ जनों की संस्था है जो राजा को सलाह देने का कार्य करती है, उसे क्या बोला गया है? सभा कहा गया है। क्या ये वरिष्ठ या फिर श्रेष्ठ जनों की संस्था जो राजन को सलाह देने का कार्य करती है, ठीक है। और इसके प्रमुख क्या बोला गया है? सभापति कहा गया है। इसके प्रमुख क्या बोला गया है? सभापति कहा गया है। क्लियर है? देखते हैं अगली संस्था के बारे में, उसका नाम क्या है? समिति। अगली संस्था कौन सी है? समिति। ध्यान देना, जो समिति है वहां पर, वहां पर सामान्य जनता का प्रतिनिधित्व करती है। जो समिति है वो सामान्य जनता का प्रतिनिधित्व करती है और साथ ही साथ राजा की नियुक्ति से लेकर उसे पद से हटाने का कार्य, ठीक है, राजा की नियुक्ति, उसे पदच्युत मतलब क्या है? पद से हटाने का कार्य, और उस पर राजन पर जो भी कार्रवाई वो कर रहा है उस पर नियंत्रण करने का कार्य ये समिति रखती है, ठीक है। फिर से रिपीट करूं मैं, तो समिति क्या है? ये सामान्य जनता का प्रतिनिधित्व करती है और ये राजा की नियुक्ति, साथ ही उसे पद से हटाने तथा उसके कार्यों पर नियंत्रण रखने का कार्य करती कौन है? समिति, जिसके प्रमुख को क्या बोलते हैं? ईशान कहते हैं। समिति के प्रमुख क्या बोला गया है? ईशान कहा गया है। ये आपको याद रखना, ये क्वेश्चन दो से तीन बार पूछ चुका है कि ऋग्वैदिक काल में संस्था है क्या? समिति, और इसके प्रमुख, समिति के प्रमुख क्या बोला गया है? ईशान कहा गया है। क्या बोला गया है? ईशान। एक संस्था और बची कौन सी? विदत। विदत क्या है? अंतिम संस्था। ये क्या है? एक सबसे प्राचीन परिषद है, सबसे प्राचीन परिषद है। जैसे आज वर्तमान समय होता है ना, जब गाँव के सब लोग सब लोग इकट्ठा होकर राजा के समक्ष क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है, जनसभा बोलते हैं, जनसभा, उस टाइप का क्या है ये विदत है। ये क्या है, सबसे प्राचीन परिषद, ये क्या है, सबसे प्राचीन परिषद है विदत है, ठीक है। ये सैनिक, गैर सैनिक और धार्मिक कार्य संबंधी देखरेख करते हैं। कौन? विदत, ठीक है। विदत क्या है, सबसे प्राचीन परिषद है जो कि सैनिक, गैर सैनिक और धार्मिक कार्यों की देखरेख करती है। राजा इनके इनके क्वेश्चन के लिए, इनके जो क्वेश्चन पूछे जाएँगे उन सब में उत्तर देने के लिए बाध्य विदत हो। क्लियर है? ये तीनों संस्थाएँ बहुत ही महत्वपूर्ण है, सभा, समिति और विदत, ठीक है। अब ऋग्वैदिक काल में एक युद्ध हुआ जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। उस युद्ध को बोला है क्या? दस राज्य युद्ध। क्या बोला गया है? दस राज्य युद्ध। अब प्री में क्वेश्चन कैसा आएगा? प्री में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि यह दसराज्य युद्ध है वह कौन सी नदी के किनारे लड़ा गया है? कौन सी नदी के किनारे यह दसराज्य युद्ध लड़ा गया था? ध्यान देना, नदी का नाम क्या है? परुष्णी नदी। नदी का नाम क्या है? परुष्णी नदी। वर्तमान नाम क्या है इसका? रावी नदी। नाम क्या है? रावी नदी, ठीक है। वर्तमान नाम क्या है? रावी। उस समय क्या नाम था? परुष्णी नदी के तट पर यह दसराज्य युद्ध लड़ा गया है। दसराज्य में समझ में आ रहा है दस राजा है। एक तरफ क्या है? दस राजा है। यह बात हमें इस दसराज्य नाम से समझ आ रही है। क्लियर है? अब देखते हैं युद्ध किनके मध्य हुआ है, जीता कौन है और इन राजाओं को, इन राजाओं को एक साथ जोड़ा किसने, इन दस राजाओं को एक साथ जोड़ा किसने, देखते हैं, ठीक है। जो युद्ध है वह राजा सुदास, वह राजा सुदास एवं दस अन्य राजाओं के मध्य लड़ा गया। जो दसराज्य युद्ध है वह राजा सुदास एवं दस अन्य राजाओं के मध्य, या फिर बोलना चाहिए दस जनों के मध्य लड़ा गया, दस जनों के मध्य लड़ा गया है, ठीक है। किनके मध्य लड़ा गया है? राजा सुदास, जो कि भरत वंश के हैं। कौन से वंश के हैं? भरत वंश के एवं दस अन्य जनों के मध्य लड़ा गया है, ठीक है। इसमें दस जनों की ओर लीडर कौन है? पुरु राजा है, नाम क्या उनका? संवरण, ठीक है। पुरु कबीला है, उसके राजा का नाम क्या है? संवरण, ठीक है। उनके लीडरशिप में क्या लड़ रहे? दस राजा लड़ रहे हैं अगेंस्ट में किसके? राजा सुदास के, जो कि भरत वंश के हैं। जब युद्ध लड़ा गया, जब युद्ध लड़ा गया उसमें राजा सुदास जीत जाएँगे, ये जीत जाएँगे और दस राजा जो हैं उनकी जो टीम है वो हार जाएगी, वो हार जाएगी। जीता कौन है? राजा सुदास जीत गए, राजा सुदास जीत गए। हार गए कौन है? तो दस जनों का एक टीम है वो हार चुका है। अब एक क्वेश्चन प्री में और पूछ सकता है कि जो सुदास है, जो राजा सुदास है, उनके गुरु कौन थे? उनके गुरु कौन थे इस समय? वशिष्ठ जी। कौन है? वशिष्ठ जी इनके गुरु थे। जबकि जो अन्य दस राजा हैं उन्हें संगठित, उन्हें संगठित करने का कार्य किसने किया है? विश्वामित्र जी। किसने किया है? विश्वामित्र जी ने इन दस अन्य राजाओं को संगठित करने का प्रयास किया, संगठित किया है। लेकिन संगठित होकर वो सब भी, वो सब भी राजा सुदास से जीत नहीं पाएँगे। अंत में यही जीते हैं, अंत में यही जीते हैं। और उस समय अब क्या हो गई, इनकी शक्ति, इनकी शक्ति बहुत ज्यादा बढ़ गई है, इनकी शक्ति बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है। क्लियर है?
अब देखते हैं ऋग्वैदिक कालीन सामाजिक जीवन के बारे में। डाली हेडिंग ऋग्वैदिक कालीन सामाजिक जीवन, डाली हेडिंग ऋग्वैदिक कालीन सामाजिक जीवन, ठीक है। पिछली क्लास में हमने पढ़ा क्या? सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में। वहां पर हम लोग पढ़े क्या, जो सभ्यता कैसी है, नगरी सभ्यता। कैसी सभ्यता थी वो? नगरी सभ्यता थी, ठीक है। मैं बार बार बोला हूं क्या, सिंधु घाटी सभ्यता कैसी है? नगरी सभ्यता। जबकि वैदिक सभ्यता कैसी है? ग्रामीण सभ्यता है। वैदिक सभ्यता कैसी है? ग्रामीण सभ्यता है, ठीक है। पहला पॉइंट है। दूसरा हमने पढ़ा क्या, सिंधु घाटी सभ्यता के समय समाज कैसा है? मातृ सत्तात्मक है। कैसा है? मातृ सत्तात्मक। वहां पर एक उर्वरा देवी की मूर्ति भी मिली थी, ठीक है। समाज कैसा है? मातृ सत्तात्मक था। लेकिन जब ऋग्वैदिक काल आया तब समाज कैसा हो गया है? पितृसत्तात्मक हो गया। समाज कैसा हो गया है? पितृसत्तात्मक हो गया है, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है। समाज कैसा हो गया है? पितृसत्तात्मक हो गया। अब जब ऋग्वैदिक काल आरंभ हुआ है, ऋग्वैदिक काल आरंभ हुआ है मतलब क्या है? आर्य जब आए हैं, आर्य जब कहीं और से भारत आए हैं तो आरंभ में केवल यहां पर दो वर्ग थे, ठीक है, केवल और केवल दो वर्ग थे। एक आर्य कहला है जिन्हें श्रेष्ठ माना गया है, और दूसरे कौन है? यहाँ के स्थानीय निवासी जिन्हें क्या बोला गया? अनार्य बोला गया। क्या बोला गया? अनार्य, ठीक है। मतलब क्या है, इस समय भारत में केवल दो वर्ग है, या तो वो आर्य है वो या अनार्य है। लेकिन ऋग्वैदिक काल की समाप्ति के तरफ, ठीक है, जब समाप्त होने वाले ऋग्वैदिक काल, उस समय समाज चार वर्णों में बढ़ चुका है। समाज चार वर्णों में बढ़ चुका था, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। हमने पढ़ा है क्या, ऋग्वेद के, ऋग्वेद के दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में क्या है, वर्ण व्यवस्था का उल्लेख है। पढ़े कि नहीं पढ़े? ठीक है। जब ऋग्वैदिक काल आरंभ हुआ तब केवल आर्य और अनार्य दो वर्ग थे, लेकिन जब समाप्ति की ओर है तब इस समय क्या हो गया, समाज चार वर्णों में बढ़ चुका है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। वर्ण व्यवस्था का जन्म हो चुका है किस समय, इस ऋग्वैदिक काल में। अब जब भी समाज के बारे में आप लिख रहे हो, सामाजिक व्यवस्था के बारे में लिख रहे हो, तब स्त्रियों की दशा वाला पॉइंट जो है सबसे महत्वपूर्ण है, सबसे महत्वपूर्ण है। जब भी कहीं भी किसी भी समाज में सामाजिक जीवन, अच्छा किसी भी क्वेश्चन में अगर सामाजिक जीवन पूछ रहे हैं, सपोज पूछ रहे हैं गुप्त काल में सामाजिक जीवन कैसा है, या फिर पूछ रहे हैं मौर्य वंश के समय, मौर्य काल में सामाजिक जीवन कैसा है, मध्य काल में सामाजिक जीवन कैसा है, तो आपको वहां पर स्त्रियों की दशा के बारे में उल्लेख करना मैंडेटरी है, ठीक है, क्योंकि वहीं पर, वहीं पर आपको मार्क्स मिलने वाला है, वहीं पर आपको मार्क्स मिलने वाला है। हम देखते हैं ऋग्वैदिक काल में महिलाओं की दशा कैसी थी, ठीक है, बहुत अच्छी थी, बहुत अच्छी थी। इन्हें जनतांत्रिक संस्थाओं में पार्टिसिपेट करने का मौका मिला। हमने पढ़ा ना, सभा, समिति और विधि, इन तीनों में महिलाओं को पार्टिसिपेट करने का अधिकार था, ठीक है। इनकी स्थिति कैसी है, अच्छी है। जनतांत्रिक संस्थाओं में उन्हें अधिकार लेने का, अधिकार लेने का मौका दिया गया। साथ ही साथ उनको क्या दिया गया है, उपनयन संस्कार का भी मौका दिया जा रहा है, ठीक है, उनका भी उपनयन संस्कार होता है। उपनयन संस्कार क्या होता है, गुरु के पास जाकर शिक्षा लेना क्या कहलाया है? उपनयन संस्कार, ठीक है। जो हिंदू धर्म है उसमें कुछ संस्कार दिए गए हैं, सोलह संस्कार हैं, ठीक है। उन संस्कारों में से एक कौन सा है? उपनयन संस्कार है। और उसका मतलब क्या होता है? गुरु के पास जाकर शिक्षा ग्रहण करना, ठीक है। और महिलाओं को भी, महिलाओं को भी इस समय उपनयन संस्कार का अधिकार दिया गया है। महिलाओं को भी इस समय उपनयन संस्कार का अधिकार दिया गया था। साथ ही साथ जो कुछ महिलाएं हैं अपनी इच्छा से आजीवन अविवाहित भी रहती थी, ठीक है, आजीवन अविवाहित रहती थी, ठीक है। अगर शादी नहीं करनी तो कोई बात नहीं, फोर्स नहीं करते थे, ठीक है। आजकल फोर्स करते हैं ना शादी करना ही करके, वैसा नहीं था, ठीक है। अगर इच्छा नहीं है तो शादी नहीं करते हैं। और जो शादी नहीं, जो महिलाएं शादी नहीं करती उन्हें क्या बोला गया है? अमाजू कहा गया है। जो महिलाएं आजीवन अविवाहित रहती थी उन्हें क्या बोला गया है? अमाजू बोला गया है। ये पॉइंट आपका रखना है, ठीक है। जो महिलाएं आजीवन अविवाहित रहती थी उन्हें क्या बोला गया है? अमाजू कहा गया है, ठीक है। अब ऋग्वैदिक काल में कुछ बहुत ही विद्वान महिला थी, ठीक है, विदुषी महिला थी, विदुषी महिलाएं थी। उनमें से प्रमुख नाम कौन कौन से हैं? लोपामुद्रा जी हैं, घोषा जी हैं, सिक्ता जी हैं, अपाला जी। ये क्या है? ऋग्वैदिक काल की कुछ विदेशी महिला, विदुषी, विदेशी नहीं, विदुषी महिलाओं के नाम है, ठीक है। देखते हैं आगे आर्थिक जीवन के बारे में। देखते हैं अब ऋग्वैदिक कालीन आर्थिक जीवन के बारे में, ठीक है। डालिए हेडिंग आर्थिक जीवन, ऋग्वैदिक कालीन आर्थिक जीवन, ठीक है। ध्यान देना, इस समय जो लोग निवास कर रहे हैं उनका मुख्य व्यवसाय क्या है? पशुपालन है ना। व्यवसाय पशुपालन ना कि कृषि है। इस समय जो लोग ऋग्वैदिक काल में निवास कर रहे हैं उनका मुख्य व्यवसाय क्या है? पशुपालन है, ना कि कृषि, ठीक है। मुख्य व्यवसाय क्या है? पशुपालन है। और सबसे महत्वपूर्ण पशु क्या थी इस समय? गाय। सबसे महत्वपूर्ण पशु क्या है? गाय। ऋग्वैदिक काल में सबसे महत्वपूर्ण पशु क्या है? गाय। हमने पढ़ा ना कि गाय का उल्लेख कितनी बार हुआ, ये भी ना पढ़ चुके हैं, ठीक है। सबसे क्या है? सबसे महत्वपूर्ण पशु गाय ही है, ठीक है। इसके बाद अन्य व्यवसाय क्या है? कृषि। और इस समय लोग प्रमुखतः जौ की खेती करते हैं। कौन सी खेती, किसकी खेती करते हैं? जौ की खेती। जौ को क्या बोला गया है? यव भी कहा गया है। जौ को यव भी कहा गया है। ये क्या है? सबसे प्रमुख फसल है इस समय ऋग्वैदिक काल में सबसे प्रमुख फसल है, ठीक है। कुछ देर पहले बोला हूं मैं क्या कि इस समय सबसे महत्वपूर्ण पशु क्या है? गाय। और पशुपालन ही क्या है? लोगों का मुख्य व्यवसाय है। पशुपालन लोगों का मुख्य व्यवसाय है। इसी कारण, इसी कारण इस काल में गाय से संबंधित बहुत सारी टर्मिनोलॉजी है, बहुत सारी टर्मिनोलॉजी है, उन सबको आपको याद करना, ठीक है। डालिए हेडिंग, सब हेडिंग टाइप का, गाय से संबंधित शब्दावली, गाय से संबंधित शब्दावली, ठीक है। मैं से पूछ चुका एक बार, कि इन शब्दावली के बारे में, ठीक है। देखते हैं पहला गोमत, क्या बोला गया है? गोमत। गोमत का मतलब क्या है? धनी व्यक्ति, जिसके पास ज्यादा गाय है उसे धनी माना गया है, गाय से ही रिलेटेड है, ठीक है। गोमत का मतलब क्या है? धनी व्यक्ति, जिसके पास ज्यादा गाय है वो अधिक धनी माना गया था इस समय, ठीक है। गाय से ही रिलेटेड वर्ड है क्या? गोमत। दूसरा क्या? गविष्ठी। दूसरा क्या कहला है शब्द, क्या है? गविष्ठी। गविष्ठी का मतलब क्या होता है? युद्ध। गविष्ठी का मतलब क्या है? युद्ध। गायों के लिए इस समय युद्ध भी होता है, उस को हम लोग क्या बोले हैं? गविष्ठी कहें। क्या बोले हैं? गविष्ठी। थर्ड जो शब्द है वो क्या है? गोधूली। क्या है? गोधूली। ये वर्ड हम सब सुनते हैं, ठीक है। शादी के कार्ड में लिखा होता है ना गोधूली बेला में, क्या लिखता है? गोधूली बेला में, मतलब क्या है? शाम का समय है, ठीक है। गोधूली का मतलब क्या है? शाम का समय। एक्चुअल में होता क्या है, जो चरवाहे ले आते हैं ना गाय को चराने के लिए, तो फिर जो शाम का समय होता है वो उन्हें वापस लाने का होता है, ठीक है। जब वापस आती है गाय झुंड में आती है, तब उनके पैर से क्या उठती है? धूल उठती है। क्या उठती है? धूल। उसी को क्या बोला है? गोधूली बोला। क्या बोला गया है? गोधूली, मतलब शाम का समय ही है, ठीक है। गोधूली बेला में शादी संपन्न हो सब बोलते हैं ना, वही है। गोधूली मतलब क्या है? शाम का समय। अंतिम शब्द क्या है? गोचर्मन। आखिरी वर्ड क्या है? गोचर्मन। इसका मतलब क्या है? गाय के चमड़े के बराबर। मतलब क्या है इसका? गाय के चमड़े के बराबर। ये क्या है? गाय से संबंधित चार प्रमुख शब्दावली है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। डालिए लास्ट हेडिंग ऋग्वैदिक कालीन धार्मिक जीवन। डालिए हेडिंग ऋग्वैदिक कालीन धार्मिक जीवन, ठीक है। अब जो भी इस समय धार्मिक कर्मकांड हो रहा है, क्यों हो रहा है? भौतिक सुख की प्राप्ति के लिए हो रहा है। क्यों हो रहा है? भौतिक सुख की प्राप्ति के लिए धार्मिक कर्मकांड किए जा रहे हैं। कहां पर? इस ऋग्वैदिक काल में, ठीक है। और यहां पर जो भी देवता है, जो भी देवता इस समय माने गए, जिनका भी उल्लेख है, इंद्रदेव है, अग्निदेव है, वरुण देव, जो भी माने गए हैं, वो सब क्या है? प्राकृतिक शक्तियों के प्रतीक माने गए हैं। ये जो देवता हैं ये सब प्राकृतिक शक्तियों के प्रतीक माने गए हैं। हमने पढ़ा है इंद्रदेव के बारे में, जो वर्षा, तूफान आदि के देवता किसको माना गया है? इंद्रदेव को माना गया है। जो वर्षा है, तूफान है, आंधी है, सब इंद्रदेव की कृपा से ही आती है, ऐसा इस समय माना गया था। मतलब क्या है? सभी देवता क्या है इसमें? प्राकृतिक शक्तियों के प्रतीक हैं। और सभी देवताओं को, सभी देवताओं को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, ठीक है। इन देवताओं को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, ठीक, हम लोग किया मतलब, ठीक है। पहला क्या है? आकाश के देवता। पहला क्या है? आकाश के देवता। कौन कौन है? सूर्य देव है, वरुण देव है, मित्र है और पूषण है। इन्हें क्या बोला गया है? आकाश के देवता बोला गया है, ठीक है। दूसरी कैटेगरी क्या है? अंतरिक्ष के देवता। कौन कौन से हैं? इंद्रदेव और पवन देव, फिर वायुदेव बोलना चाहिए, ठीक है। जो अंतरिक्ष के देवता कौन कौन है? वायु और इंद्र। आपको ये याद ही रखना, ठीक है। यहीं से क्वेश्चन पूछते हैं कि अंतरिक्ष के देवता कौन कौन है? इंद्र और वायु। जबकि थर्ड कैटेगरी क्या है? पृथ्वी के देवता। थर्ड कैटेगरी क्या है? पृथ्वी के देवता, अग्निदेव, सोमदेव और पृथ्वी देव। ये क्या है? पृथ्वी के देवता माने गए हैं, ठीक है। ये आपको याद रखना है, ठीक है। अब मैं इसमें ट्रिक बता नहीं सकता हूं, ठीक है, आपको याद करना है मतलब करना है, ठीक है। फिर से रिपीट कर रहा हूं मैं, आकाश के देवता, देवता कौन है? सूर्यदेव, वरुण, मित्र और पूषण, ये क्या है? आकाश के देवता है, ठीक है। अंतरिक्ष के देवता कौन है? इंद्र और वायु। पृथ्वी के देवता कौन है? अग्नि, सोम और पृथ्वी, ठीक है। खत्म होता है कि आपका ऋग्वैदिक काल। ऋग्वैदिक काल अब आपका समाप्त होता है। नेक्स्ट क्लास में अपन उत्तर वैदिक काल के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। Thank you class.